सांसद कंगना रनौत चंडीगढ़ एयरपोर्ट से दिल्ली जा रही थी। उसी बीच में वहां पर CISF की कांस्टेबल महिला, उनके माइंड में पता नहीं क्या चल रहा था, कंगना रनौत को एक थप्पड़ जड़ देती हैं। और इस बात को लेकर के सोशल मीडिया पर बहुत बवाल मचा है कि जो महिलाएं रील्स बनाती हैं, डांस करती हैं, उससे अच्छा तो ये CISF की लेडीज कांस्टेबल। उनका कहना यह है कि जो कंगना रनौत हैं उन्होंने किसानों को आंदोलन करते समय उनका एक टिप्पणी आया था कि जो किसान महिला हैं सौ सौ रुपये लेकर के आंदोलन कर रही थी। और इसमें जो कांस्टेबल महिला हैं उनका कहना यह है कि मेरी माँ भी वहाँ जा कर के आंदोलन कर रही थी, तो आप ऐसा कैसे कह सकती हैं। इसी बात को लेकर के कंगना रनौत को एक थप्पड़ जड़ दिया गया है। लेकिन कानून ये कहता है कि जब भी कोई कर्मचारी हो, अधिकारी हो, अपना ड्यूटी कर रहा हो तो वह कानून को हाथ में नहीं ले सकता है। अगर ऐसा उन्होंने कहा किया है तो उनके ऊपर आईपीसी सेक्शन एक सौ छाछठ ए के तहत उनको एक साल की सज़ा हो सकती है और थप्पड़ मारने पर धारा 323 के तहत उनको एक साल की सज़ा हो सकती है और जुर्माना लग सकता है। और कंगना रनौत का कहना यह है कि मेरे साथ अभद्रता की गई है, तो इसमें आईपीसी सेक्शन 504 के तहत सज़ा देने का प्रावधान दिया गया है, इसमें दो साल की सज़ा हो सकती है। लेकिन यह सब बातें अगर कोर्ट में साबित होगी तभी जाकर के वो जो CISF की लेडीज कांस्टेबल हैं उनको सज़ा होगी। उससे पहले जो डिपार्टमेंट है उनका, उनको सस्पेंशन कर सकती है या फिर टर्मिनेशन कर सकती है। इस तरह से यह पूरी वारदात हुई है। आपका क्या कहना है, आपका क्या राय है, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने, जानने, सुनने के लिए। हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।